Hello and good morning all of you. How are you today? Fine. Okay, today we are going to learn subject uh, Hindi grammar. Okay, subject Hindi grammar है, क्लास सेवन की बुक है हिंदी ग्रामर की। चैप्टर फोर में हम आए हैं। आपके चैप्टर फोर का नाम है संधि, है ना। हमने स्वर, हमने सॉरी संधि की परिभाषा जो है जान ली है, संधि कितने प्रकार के होते हैं, स्वर संधि भी हमने जान लिया कि वो कितने प्रकार के होते हैं, है ना। व्यंजन संधि के नियमों में आए हैं, हमने क और ख जो है कंप्लीट कर लिया है और अब हम आ गए हैं ग में, ठीक है। यदि किसी शब्द के अंत में त आया हो और उसके बाद च या छ हो तो त बदलकर च हो जाता है, ठीक है। ये आपको जितने भी नियम है इसको आपको मेमोराइज करना है। यदि किसी शब्द के अंत में त आया हो और उसके बाद च या छ आया हो तो बदलकर त बदलकर क्या हो जाता है, च हो जाता है। सत धन चरित्र सतचरित्र, उत धन छवास उच्छवास, उत धन चारण उच्चारण, शरद धन चंद्र शरद चंद्र, ठीक है। देखिए नियम घ, यदि पहले शब्द के अंत में त और दूसरे शब्द के आरंभ में स हो तो त ज्यों का त्यों रहता है। जैसे सत्साहस सत्साहस, सत्संकल्प सत्संकल्प, सत्संग सत्संग, उत्सर्ग उत्सर्ग। ओके, अंगा देखिए, यदि पहले शब्द के अंत में क ट या त आए हों, आधा का है ना सब, तो हो और दूसरे शब्द के आरंभ में म न हो तो क ट और त को पंचम वर्ण में बदल देते हैं, ठीक है। यदि पहले शब्द के अंत में क ट या त आया हो और दूसरे शब्द के आरंभ में म न हो तो क ट और त को पंचम वर्ण में बदल देते हैं। जैसे वाग्धनमय वांग्मय, जगतनाथ जगन्नाथ, तत्मय तन्मय, षटमास षण्मास षण्मास, सतमार्ग सन्मार्ग, उत धन्नति उन्नति। ओके, च देखिए, यदि त के बाद ज और ल आए हों तो त बदलकर क्रमशः ज और ल हो जाता है। क्या हुआ हो, यदि त के बाद ज और ल आए हो तो त बदलकर क्रमशः ज और ल हो जाता है। जैसे उत धन ज्वल उज्ज्वल, तत्लीन तल्लीन, उत्लास उल्लास, सत धनजन सज्जन। ओके, ये हो गया आपका व्यंजन संधि कंप्लीट। अब हम आ गए हैं विसर्ग संधि में। ओके, विसर्ग संधि देखिए, जब पहले शब्द के अंत में विसर्ग और दूसरे शब्द के आरंभ में स्वर या व्यंजन हो तो उन दोनों के बीच होने वाले मेल को विसर्ग संधि कहते हैं, ठीक है। जब पहले वर्ण के अंत में विसर्ग हो और दूसरे शब्द के आरंभ में स्वर या व्यंजन हो तो उन दोनों के बीच होने वाले मेल को विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे दो धन शासन दुशासन, अंतःदेशीय अंतर्देशीय, निर्धारण निर्धारण, मनः विनोद मनोविनोद। ओके, दो धन शासन, आपको ये सबको आ, समझ लेना है अच्छे से ताकि आप इसको अच्छे से सॉल्व कर पाएँ। दो धन शासन दुशासन, अंतःदेशीय अंतर्देशीय, निर्धारण निर्धारण, मनः विनोद मनोविनोद। विसर्ग संधि के प्रमुख नियम जो हैं इस प्रकार हैं, ठीक है। इसके भी नियम है, जैसे हमने व्यंजन संधि के नियम जाने हैं बस उसी तरीके से।
क है आपका, यदि विसर्ग के बाद च और च, छ, स व्यंजन आए हो तो विसर्ग स में बदल जाता है, ठीक है, आधा स में बदल जाता है। निधन चल निश्चल, दुधन चरित्र दुष्चरित्र, निधन चल निश्चल, हरिधन चंद्र हरिश्चंद्र, ठीक है। निधन चल निश्चल, दुधन चरित्र दुष्चरित्र, निधन छल निश्चल, हरिधन चंद्र हरिश्चंद्र। ओके। ख देखिए, यदि पहले शब्द के अंत में विसर्ग और दूसरे शब्द के आरंभ में त या स हो तो विसर्ग स में बदल जाता है, आधा स में बदल जाता है। जैसे निह धन तेज निस्तेज, नमः धन ते नमस्ते, मनः ताप मनस्ताप, दु धन तर दुस्तर, ठीक है। ग देखिए, यदि पहले शब्द के अंत में विसर्ग, पहले शब्द के अंत में विसर्ग संधि में विसर्ग ही रहेगा, ठीक है। यदि पहले शब्द के अंत में विसर्ग और दूसरे शब्द के आरंभ में क, ट, प या फ हो तो विसर्ग स में बदल जाता है। जैसे निह कपट, तो ये क्या हो गया? निष्कपट। धनु टंकार, तो ये क्या हो गया? धनुष टंकार। निह पाप, तो क्या हो गया? निष्पाप। निह काम निष्काम। निह फल निष्फल। दुष्कर्म दुष्कर्म, ठीक है। घ देखिए, यदि पहले शब्द के अंत में विसर्ग और दूसरे शब्द के आरंभ में र आया हो तो विसर्ग हट जाता है और उससे पूर्व का ह्रस्व स्वर दीर्घ हो जाता है। जैसे निह धन रस, न में क्या है? छोटाई की मात्रा है, निह धन रस, तो ये क्या हो जाएगा? न में बड़ाई की मात्रा हो जाएगा। निह धन रोग निरोग, निधन रव नीरव, निधन रज नीरज। ओके। अंगा देखिए, यदि इह उह के बाद स्वर या सघोष व्यंजन आया हो तो विसर्ग र में बदल जाता है। जैसे निधन आशा निराशा, निह धन आहार निराहार, दु धन मुख दुर्मुख, निह धन अपराध निरपराध, दु धन उपयोग दुरुपयोग। ओके। सघोष और अघोष व्यंजन होता है। प्रत्येक वर्ग का पहला, दूसरा और स, श, श अघोष व्यंजन होते हैं, ठीक है। पहले वर्ग का पहला, दूसरा और उसके अतिरिक्त में स, श और स अघोष व्यंजन होते हैं। शेष सब जो है सघोष व्यंजन होते हैं। च है, यदि अह के बाद सघोष व्यंजन आया हो तो अह का ओ हो जाता है। मनः रोग मनोरोग, मनः बल मनोबल, मनः योग मनोयोग, तमः गुण तमोगुण। यदि अह के बाद क, ख, प या फ आए हो तो विसर्ग सुरक्षित रहता है। जैसे अधःपतन अधःपतन, प्रातः काल का प्रातः काल ही होता है, अंतःकरण का अंतःकरण ही होता है और पुनः दलित फलित का पुनः फलित ही होता है। ओके, I hope आपको ये चैप्टर जो है समझ में आ गया होगा। ठीक है, इसको आप अपने घर में एक बार अच्छे से रिवाइज़ करिए और इसको आप जानने की कोशिश करिए। इसमें जो ज्ञान परीक्षा दिया गया है आपका संधि विच्छेद और जो सही विकल्प दिया गया है, है ना, question number one two and three को आप जानने की कोशिश करिए कि उसमें क्या क्या दिया गया है। बाकी मैं इसका जो भी पीडीएफ है उसको मैं आपको व्हाट्सएप में सेंड कर दूँगी। ओके, चलिए अभी के लिए थैंक यू.